आप सबने mirror work के बारे में सुनाई होगा mirror work technique और ये mirror work technique बहुत ही beautiful technique है और बहुत अच्छी तरह से वग करता है और आप यह सोचते हैं कि mirror work किसके लिए है यह हर एक person के लिए हर एक age group के लिए और यह आपके लिए भी है तो mirror work आपके खुद के लिए काम करता है क्योंकि हम सोच रहें किसी के लिए तो यह mirror work technique आपको बहुत help करती है आपको अपनी life में आगे बढ़ने में आपकी growth के लिए अगर आपका self-esteem बहुत low है तो आप अपने आपको mirror में देखते हुए बहुत सारी चीज़े बोल सकते हैं I am powerful, I am loved, I am confident आपको लगता होगा यह कुछ शब्द परक पड़ेगा, बहुत फरक पड़ता है क्योंकि normally क्या होता है life में हमें कोई भी कुछ भी बोल जाता है और हम उसको believe कर लेते कि मैं ऐसा ही हूँ या मैं ऐसी हूँ हूँ, but नहीं, you are powerful, हर एक soul, हर एक person unique है, भगवान ने उसे uniqueness के साथ भेजा है, but environment उन्हें यह सोचने प तो यह mirror work आपको अपने power में लाने में बहुत help करता है, आपका confidence जो बहुत low हो गया, लेकिन अगर आप mirror के आगे, अपनी आखों में आखे डाल के आप यह बोले, I am confident, I can do everything, I have potential, I can take good decision, जो भी शब्द आपको लगता है, जिसमें भी आपको लगता है, जिसमें भी आपको ठीक कर सकते हैं, mirror work के द्वारा, मैं अपने teaching profession में जब मैं थी, मैं अपने बच्चों को यह चीजें, छोटी-चोटी चीजें क्लास में सिखाती थी, कि बच्चों आप जब morning में उठते हैं, आप अपने आपको बोले, I love you, I am confident, मैं एक बहुत अच्छा student हूँ, brilliant student हूँ, यह चोटी-चोटी चीजें हैं, देखने में बहुत चोटी चीजें लगते हैं, और लगता है कि क्या काम करेगी, कि बोलने से कुछ शब्दों का, और वो भी हम शीशे में देखके क्या फरक पड़ेगा, लेकिन बहुत फरक पड़ता है, क्योंकि इस mirror work ने मेरी life में भी ब का person हो, वो अपने आपको ग्रूम कर सकता है, अपना confidence level, अपना potential, अपना powerful वापस ला सकता है mirror work के द्वारा,